नमस्कार, पांच समाचार देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ धीरेन्द्र अवस्थी और बुलेटिन की शुरुआत करते हैं देहरादून से आ रही बड़ी खबर से। सीएम धामी आज वाराणसी जाएंगे और सुबह 11 बजे वाराणसी के लिए रवाना होंगे। काशी कॉरिडोर के उद्घाटन के कार्यक्रम में शामिल होंगे। 14 दिसंबर को मुख्यमंत्रियों के सम्मेलन में भी मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी शामिल होंगे। तो 11 बजे वाराणसी के लिए मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी रवाना होंगे। प्रधानमंत्री मोदी भी आज वाराणसी पहुंच रहे हैं। बाबा काशी विश्वनाथ धाम के लोकार्पण का आज कार्यक्रम है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पहले से वहां पर मौजूद हैं और कई राज्यों के मुख्यमंत्री आज अलग अलग जो पूरे देश भर में शिवलिंग हैं उन शिवलिंग से जुड़ेंगे और कई केंद्रीय मंत्रियों के साथ में राज्य मंत्री आज काशी विश्वनाथ धाम में मौजूद रहेंगे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के साथ में BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा भी वाराणसी में मौजूद हैं। और उत्तराखंड के सीएम धामी भी वाराणसी में होने वाले काशी कॉरिडोर के लोकार्पण के कार्यक्रम में शामिल होंगे। आज PM Modi काशी विश्वनाथ कॉरिडोर का लोकार्पण करेंगे और इस दौरान अलग अलग ज्योतिर्लिंग से दिग्गज भी जुड़ेंगे। 14 दिसंबर को वाराणसी में BJP शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों का सम्मेलन भी आयोजित किया जाएगा, जिसमें सीएम धामी हिस्सा लेंगे और सभी मुख्यमंत्रियों को PM Modi गुड गवर्नेंस का मंत्र भी देंगे। साथ ही जन कल्याणकारी योजनाओं के बारे में भी चर्चा करेंगे। और इस संबंध में सीएम धामी ने जन कल्याणकारी योजनाओं के संबंध में योजनावार समीक्षा की है और समीक्षा के दौरान विभागीय सचिवों को प्रस्तुतिकरण के जरिए सीएम को अवगत कराया गया है। देश और विश्व भर के लोग इस पल के साक्षी बनने वाले हैं। अपनी आने वाली पीढ़ियों को श्री काशी विश्वनाथ के जीर्णोद्धार की कामयाबी के बारे में बता सकें, ऐसा क्या खास है यहां, ये आपको दिखाते हैं। काशी विश्वनाथ मंदिर इस बदलाव के बाद कैसा दिख रहा है वो भी आपको दिखाते हैं।
बाबा के दरबार की ऐसी भव्यता आपने पहले कभी नहीं देखी होगी। प्रधानमंत्री मोदी के काशी मॉडल की आत्मा है काशी विश्वनाथ कॉरिडोर, जो प्रधानमंत्री मोदी का ड्रीम प्रोजेक्ट भी है। अब काशी विश्वनाथ का मंदिर काशी विश्वनाथ धाम बन गया है।
यह दुनिया में सनातन हिंदू धर्म का पहला केंद्र बन रहा है कि जहाँ पे मंदिर परिसर में गंगा जी से लेकर के विश्वनाथ जी के बीच में 50,000 से ज़्यादा लोग एक साथ पूजा करने के लिए परिसर के अंदर समा जाएंगे।
काशी विश्वनाथ कॉरिडोर भक्तों को अपनी भव्यता का दर्शन कराने के लिए बिल्कुल सज धज कर तैयार है। बाबा भोलेनाथ के भव्य दरबार में अब प्रधानमंत्री मोदी का इंतजार बेसब्री से किया जा रहा है।
स्मार्ट हो गई, सड़कें भी स्मार्ट हो रही, सब गुलाबी हो चुके, सब रंगा चुके हैं और तोरण द्वार सज रहे हैं, लाइट सज रहे हैं, बत्ती झालर सबसे पूरा शहर सज चुका है।
मोदी जी के कई सौगात से खुश यहाँ के वासी।
जम के बजाइए।
अरे उद्घाटन करने मोदी आ रहे काशी, उद्घाटन करने मोदी आ रहे काशी, उद्घाटन करने मोदी आ रहे जाई। लागल सुनाव का बड़का अखाड़ा यूपी के राजधानी में, होई भिड़ंत भैया हरिया जाई के बाटे इतने पानी में।
प्रधानमंत्री मोदी खुद गंगा तट से जल लेकर बाबा विश्वनाथ मंदिर तक बने कॉरिडोर में चलकर आएंगे और जलाभिषेक करेंगे। काशी नगरी 11 लाख दीपों से जगमग करेगी। इस दौरान कई कार्यक्रम हैं। बनारस के घाट पर भी तैयारियां जोर शोर से की गई है। काशी विश्वनाथ कॉरिडोर के तहत गंगा के घाट से लेकर मंदिर के गर्भगृह तक पूरे परिसर को विकसित किया गया है। मंदिर के प्रवेश द्वार से लेकर मंदिर परिसर के अंदर जो कुछ भी बनाया जा रहा है वो भव्य है, दिव्य है।
भोले मेरी नैया को, भोले मेरी नैया को भव पार लगा देना, अब तक तो निभाया है, अब तक तो निभाया है, आगे भी निभा देना, बोले मेरी नैया।
काशी विश्वनाथ मंदिर के चारों तरफ एक परिक्रमा पथ भी बनकर तैयार हो चुका है। इसके अलावा जो प्राचीन मंदिर थे उनको भी कॉरिडोर में संरक्षित रखा गया है। करीब 125 छोटे बड़े मंदिर और विग्रहों को इस कॉरिडोर में एक श्रृंखला के तौर पर स्थापित किया गया है। यानी इस प्रोजेक्ट को पूरा करने में प्राचीन चीजों का पूरा रखरखाव किया गया ताकि इसकी भव्यता के साथ साथ प्राचीनता कहीं खो न जाए।
देखा जाए तो बनारस को घाटों का शहर कहा जाता है। हर रोज हजारों की तादाद में दुनिया भर से श्रद्धालु इस शहर को देखने आते हैं, यहाँ के घाटों को देखने आते हैं, बाबा विश्वनाथ का दर्शन करने के लिए आते हैं। इस वक्त भी तमाम लोग हैं मेरे साथ जो अलग अलग शहरों से आए हुए हैं, उनसे जानने और समझने की कोशिश करते हैं कि उन्हें बनारस में क्या कुछ बदलाव नजर आता है और बनारस उन्हें कैसा इस वक्त देखने में लग रहा है। ये बताइए, कहाँ से आए हैं आप?
गोपालगंज बिहार से।
अच्छा, बिहार से। पहली बार आए हैं बनारस की?
पहली बार आए हैं।
पहली बार आए हैं। काशी कैसी लगी आपको?
बहुत मस्त, बहुत बढ़िया।
रंग बिरंगी लाइटों से सजे काशी विश्वनाथ धाम में बिजली के निर्बाध आपूर्ति के लिए 33 केवी की दो लाइनें रिंग सर्किल में बिछाई गई। काशी विश्वनाथ धाम रात के अंधेरे में हीरे की तरह चमक रहा है। इस दौरान काशी विश्वनाथ धाम में क्या क्या खास है, जरा ये भी देख लीजिए। काशी विश्वनाथ धाम 54,000 वर्ग मीटर में बनकर तैयार हुआ है और धाम में विशेष लाइटिंग की भी व्यवस्था की गई है, जिससे धाम में मंदिर का हर एक कोना कोना बेहद खास और आकर्षक नजर आए। ये तस्वीरें काशी विश्वनाथ धाम की भव्यता को दर्शाता है।
काशी विश्वनाथ धाम का अद्भुत और अलौकिक नज़ारा रात के अंधेरे में और भी ज़्यादा जगमगाता हुआ नजर आ रहा है। हम इस समय हैं काशी विश्वनाथ धाम के परिक्रमा पथ पर। परिक्रमा पथ को अगर आप देखें तो यहाँ पर काशी में जो शिव पुराण की पूरी स्तुतियाँ हैं उसका जिक्र किया गया है और भगवान शिव के अलग अलग लीलाओं का चित्रण भी किया गया है। ये अद्भुत और अलौकिक काशी विश्वनाथ धाम है। नक्काशी किए हुए इस काशी विश्वनाथ धाम परिसर में आप ये परिक्रमा पथ देख सकते हैं और ये परिक्रमा पथ दरअसल मंदिर के चारों तरफ परिक्रमा के लिए बनाया गया है। सुंदर लाइटिंग की गई है जिससे ये अद्भुत और दिव्य स्वरूप नजर आ रहा है।
अब धाम के मंदिर परिसर में आने पर श्रद्धालु बाबा विश्वनाथ के दर्शन के साथ उनकी पौराणिक महिमा को भी जान सकेंगे। धर्मशास्त्र जिसमें काशी का व्याख्यान है, उसे श्रद्धालु अब हिंदी में भी पढ़ पाएंगे। वाराणसी से पैनाज त्यागी के साथ Sushant Mukherjee, team news state.
चलिए अब बढ़ते आगे। बड़ी खबर आपको बता दें, 14 दिसंबर को काशीपुर पहुंचेंगे अरविंद केजरीवाल, जनसभा को करेंगे संबोधित। कोई बड़ी घोषणा भी कर सकते हैं केजरीवाल। तो बड़ी खबर है, 14 दिसंबर को दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरीवाल उत्तरकाशी पहुंच सकते हैं और वहां पर कोई बड़ी घोषणा भी कर सकते हैं। तो 14 दिसंबर को काशीपुर के दौरे पर पहुंचेंगे अरविंद केजरीवाल। दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरीवाल 14 दिसंबर यानी कि कल उत्तराखंड के अपने पांचवें दौरे पर काशीपुर पहुंचेंगे और यहां पर वे एक जनसभा को भी संबोधित करेंगे। केजरीवाल काशीपुर से उत्तराखंड की जनता के लिए कोई बड़ी घोषणा कर सकते हैं। केजरीवाल काशीपुर से आम आदमी पार्टी की चौथी गारंटी की घोषणा भी कर सकते हैं। अब तक आम आदमी पार्टी 3 गारंटी की घोषणा कर चुकी है, जिसमें पहली हर घर बिजली और 300 यूनिट बिजली मुफ्त, दूसरी हर घर रोजगार और तब तक 5000 रुपए बेरोजगारी भत्ता और तीसरी मुफ्त तीर्थ यात्रा की घोषणा है। सीएम धामी ने हल्द्वानी से मेरा सुझाव मेरा चुनाव नाम से एलईडी रथ को रवाना किया और 29 विधानसभा सीटों के लिए यह रथ रवाना किया गया है। इस रथ के जरिए सरकार जनता से सुझाव भी लेगी, जिनको BJP अपने घोषणा पत्र में शामिल करेगी। इस रथ में सुझाव पेटियों को रखा गया है, जिनमें जनता अपने सुझाव डाल सकती है। इसके अलावा इस रथ के जरिए सरकार अपने पिछले 5 साल के विकास कार्यों को भी जनता के सामने रखेगी। रवाना किए गए रथों में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के जगह मोदी संग उत्तराखंड लिखा गया है। इसके अलावा 19 दिसंबर से BJP कुमाऊं के जागेश्वर से विजय संकल्प यात्रा की शुरुआत करने जा रही है।
जो हिंदुस्तान का श्रेष्ठ राज्य बने, आदर्श राज्य बने, उसके लिए हम सभी के विचार जो है आमंत्रित करेंगे और हाँ, निश्चित रूप से सुझाव उसी पेटिका के माध्यम से लिए।
और हल्द्वानी के दौरे पर पहुंचे मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने 90 करोड़ की विकास परियोजनाओं की सौगात दी। सीएम धामी ने सड़क, स्कूल और अस्पताल से जुड़ी कई परियोजनाओं का शिलान्यास और लोकार्पण किया। सीएम ने कहा कि प्रदेश में पर्यटन को बढ़ावा देना लक्ष्य है और 2025 तक उत्तराखंड को देश का श्रेष्ठ राज्य बनाना है। इस मौके पर धामी ने जनसभा को भी संबोधित किया और इस दौरान उन्होंने विपक्षी दलों पर निशाना साधा। पुष्कर सिंह धामी ने कहा कि जो लोग सीडीएस बिपिन रावत के निधन पर जश्न मना रहे थे, उन्हें शर्म आनी चाहिए।
हमारे 13 वो सैनिक जो वीर योद्धा, जिनकी हेलीकॉप्टर क्रैश होने से दुर्घटना में जिनका निधन हुआ, पूरा देश शोक में डूबा हुआ है। हमारे उत्तराखंड के हर बच्चे बच्चे से जिनका लगाव रहा है, उत्तराखंड के बारे में जिन्होंने बहुत सारे सपने सोचे थे, लगातार आगे बढ़ाने का उत्तराखंड को उनका एक विजन था, जनरल बिपिन रावत जी, उनका उधर अंतिम संस्कार हो रहा था और दूसरी तरफ एक राजनीतिक दल के लोग महोत्सव मना रहे थे। शर्म आनी चाहिए।
आखिर ये इस देश के अंदर रहते हैं, इस देश के अंदर केवल वो शरीर से रहते हैं, उनकी आत्मा कहीं और बसती है। इसलिए वो उनको देश के सरोकारों से कोई लेना देना नहीं है।
मुख्यमंत्री के जनसंपर्क अधिकारी का खनन के मामले में वायरल पत्र के मामले में मुख्यमंत्री ने कहा है कि मामले की गहनता से जांच की जा रही है। अवैध खनन के मामले पर भी मुख्यमंत्री ने सरकार का बचाव करते हुए कांग्रेस पर निशाना साधा और कहा कि 100 चूहे खाकर बिल्ली हज को चली।
ऐसा है जिसके भी OSD के वहाँ से सबसे पहले पत्र जारी हुआ है और पत्र जारी होते ही हमने उसको वहाँ से हटा दिया है। उसकी हम जांच कर रहे हैं गहनता से। और जहाँ तक अवैध खनन की बात या खनन की बात करते हैं, <laughs> ये 900 बिल्ली खा के जो है वो 900 चूहे खा के बिल्ली हज को चली वाला हिसाब है। ये लोग जो है हमारे ऊपर जो है आरोप लगाते हैं।
और उधम सिंह नगर में बंगाली समुदाय में सीएम धामी के प्रति आक्रोश है। दरअसल सीएम धामी को बंगाली समुदाय के नेता और पूर्व जिला अध्यक्ष के यहां खाने के प्रोग्राम में पहुंचना था, लेकिन वो नहीं जा सके, जिसके बाद स्थानीय भाजपा नेता और सीएम धामी के करीबी कहे जाने वाले विकास शर्मा और रुद्रपुर विधायक राजकुमार ठकुराल जब मौके पर बंगाली समुदाय के लोगों को मनाने पहुंचे तो उन्हें बंगाली समुदाय के लोगों के भारी आक्रोश का सामना करना पड़ा।
खाने में मुझे लगता है कि कुछ हमारे कार्यकर्ताओं में कंफ्यूजन हो गया, क्योंकि मैं माननीय मुख्यमंत्री जी की गाड़ी में नहीं बैठा था, तो वो कहीं ना कहीं उन्होंने सही बता नहीं पाए। वो लोग जो साथ में बैठे थे गाड़ी में, मैं दूसरी गाड़ी में था, तो जैसे ही वो आगे गया तो मैं तुरंत भाग के गया पीछे से। मैंने माननीय मुख्यमंत्री से निवेदन भी किया कि वहाँ खाना रखा हुआ है, लोग इंतजार कर रहे हैं, लेकिन माननीय मुख्यमंत्री जी ने, क्योंकि गाड़ियाँ आगे जा चुकी थी, असमर्थता जताई।
और हरिद्वार के शिवालिक नगर में कांग्रेस का आउटरीच सम्मेलन का आयोजन किया गया, जिसमें कांग्रेस के कई नेता और बड़ी संख्या में असंगठित क्षेत्र के कामगार शामिल हुए। इस सम्मेलन में कांग्रेस के वरिष्ठ नेता आचार्य प्रमोद कृष्णम ने भी शिरकत की और इस कार्यक्रम के जरिए कांग्रेस असंगठित क्षेत्र के लोगों को अपने साथ जोड़ना चाहती है। लेकिन लगता है कि आचार्य प्रमोद कृष्णम को कांग्रेस की तरफ से दिया गया आउटरीच सम्मेलन नाम पसंद नहीं आया और उन्होंने कहा कि नाम ऐसा होना चाहिए जिससे जनता का सीधा सुझाव हो, और इसके लिए उन्होंने कांग्रेस हाईकमान को यह प्रस्ताव भी दिया है।
आउटरीच कमेटी के तमाम साथी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। मेरा कहने का तात्पर्य मात्र इतना है कि देश के कोने कोने तक कांग्रेस की विचारधारा को ले जाने के लिए, भारतीय जनता पार्टी के गलत कामों का पर्दाफाश करने के लिए हमें और साधारण बोलचाल की भाषा का इस्तेमाल करना चाहिए। इसीलिए मैंने इस बात को रखा है और मैं इस बात को कांग्रेस हाईकमान के समक्ष भी रखूंगा।
जो भी सुझाव है इनको हाईकमान को, प्रदेश प्रभारी जी को, देवेंद्र यादव जी को भेजा जाएगा और जो भी उचित सुझाव हैं उन सब को हम अपने मैनिफेस्टो में भी शामिल करने वाले हैं और कांग्रेस की सरकार बने इसके लिए कहीं ना कहीं एक वातावरण तैयार हो रहा है। पूरे प्रदेश में आउटरीच सम्मेलन किए जाएंगे।
और हरिद्वार में स्वामी रामदेव ने जनरल बिपिन रावत के हेलीकॉप्टर हादसे पर सुरक्षा को लेकर सवाल उठाए हैं। साथ ही कहा है कि बिपिन रावत को भारत रत्न देने की बात भी उन्होंने कही है।
रावत साहब इसके हकदार हैं भारत रत्न के, बस इतना ही कह सकता हूँ। इसी हेलीकॉप्टर में मैंने सुना है कि हमारे प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति जी ने भी उड़ान भरी है, और ऐसे हेलीकॉप्टर का अचानक क्रैश हो जाना यह अपने आप में बहुत सारे प्रश्न खड़े करता है। बहुत सी आशंकाएं और बहुत सी साजिशें इसके पीछे हो सकती हैं। ऐसे लोगों के मन में आशंकाएं वक्त के साथ वो ज़रूर निर्मूल होंगी, लेकिन फ़िलहाल तो पूरे देश की आंखें नम हैं एक महान योद्धा को खो करके।
और CM पुष्कर सिंह धामी ने रुद्रपुर में सामूहिक विवाह आयोजन में शिरकत की। ट्रांजिट कैंप के फुटबॉल मैदान में लघु उद्योग व्यापार मंडल की ओर से आयोजित पांचवें सामूहिक विवाह समारोह का आयोजन किया गया, जिसमें 24 जोड़ों का विवाह कराया गया। सीएम धामी ने सभी 9 विवाहितों को आशीर्वाद देकर उनके उज्जवल भविष्य की कामना की है। हालांकि स्थानीय जनता को उम्मीद थी कि सीएम धामी इस मौके पर क्षेत्र की जनता के लिए कोई घोषणा करेंगे, लेकिन सीएम धामी की ओर से कोई घोषणा नहीं होने से लोगों में नाराजगी भी देखी गई। और रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए।